हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं GTL infra के बारे में। देखो, कल के दिन जब GTL में आपको ट्रेडिंग देखने को मिली तो बहुत ही ज़्यादा अलग टाइप की ट्रेडिंग आपको देखने को मिली थी, जो कि अमूमन इसमें आपको ऐसा देखने को नहीं मिलता। शेयर में आपको पहले तो नॉर्मल ट्रेडिंग देखने को मिली, फिर अपर सर्किट लगा, फिर गिरावट हुई, फिर लोअर सर्किट लग गया। तो क्या कुछ चीज़ें निकल कर आ रही हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा और यहाँ से पूरी डिटेल इसके सेक्टर के साथ भी हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से जो चीज़ें बन रही हैं शेयर के लिए वो कैसी बन रही है और कितना ज़्यादा इम्प्रेसिव माहौल नज़र आ रहा है। क्या अभी फिर से मंडे से जब ट्रेडिंग स्टार्ट होगी तो क्या आपको लोअर सर्किट ही देखने को मिलेगा या फिर फिर से आपको अपर सर्किट के चांसेस देखने को मिलेंगे। वीडियो का एंड तक आप जरूर देखिए सो that सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा। देखो, यहाँ पर कुछ इस टाइप का ट्रेडिंग सेशन जो है वो देखने को मिला, जिसमें पाँच परसेंट के लोअर सर्किट के साथ GTL का शेयर मार्केट में क्लोज होते हुए नजर आया। दो रुपये छियानवे पैसे पर शेयर की क्लोजिंग हुई, तीन रुपये सत्ताईस पैसे पर शेयर जो है वो अपना अपसाइड दिखाते हुए नजर आ रहा था। इसमें अगर आप एक चीज़ और देखते हो तो वो ये है कि स्टार्टिंग के आधे घंटे तक आपको नॉर्मल ट्रेडिंग देखने को मिली, फिर ये शेयर अपर सर्किट में गया, फिर ब्रेक हुआ, फिर अपर सर्किट, फिर ब्रेक, फिर ब्रेक, और यहाँ से जब यहाँ पे आपको चीज़ें देखने को मिली तो शेयर में एक सडन ड्रॉप देखने को मिल गया। लास्ट में आकर शेयर में आपको जो है वो गिरावट देखने को मिली और गिरावट इतनी हुई कि शेयर में लोअर सर्किट ही लग गया। तो कुछ इस टाइप का सिनेरियो आपको GTL का देखने को मिला, जबकि पिछले पाँच दिनों में आपको पंद्रह सोलह परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं पॉजिटिव। वहीं पिछले एक महीने में आपको चार पाँच परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स, पिछले छः महीने में सत्तर परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स, वाई टी डी एक सौ बीस, एक साल में तीन सौ परसेंट, पाँच साल में तीन सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। अब जब आपको ये चीज़ें देखने को मिली तो उसके पीछे क्या कुछ आ, माहौल था तो वो मैंने आपके सामने रखा है। यहाँ पर अगर आप देखते हो एक सौ तीस करोड़ का जो वॉल्यूम है वो आपको देखने को मिला, और जब ये एक सौ तीस करोड़ का आपको वॉल्यूम देखने को मिला और इसी वजह से जो ट्रेडिंग का माहौल है वो पूरी तरीके से बदलते हुए नज़र आया। जहाँ पर शेयर में एक टाइम पर अपर सर्किट लगा था, वहीं क्लोजिंग आपको इसकी लोअर सर्किट के साथ देखने को मिली। इससे पहले बाईस करोड़ का वॉल्यूम था, हफ्ते का एवरेज सिक्सटी सेवन और महीने का एवरेज चौंतीस करोड़ का आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। डिलीवरी परसेंटेज इंप्रूव्ड इसलिए है क्योंकि इसमें जो सर्किट वगैरह लग जाते हैं तो फिर उसमें कोई भी मोमेंटम बन नहीं पाता।
अब देखो, मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ दिखाता हूँ जिसमें जो मेन चीज़ है कि शॉर्ट एनालिसिस अगर आप इस कंपनी की देखते हो तो इसमें आपको चार चीज़ें स्ट्रेंथ में नज़र आती हैं, बारह चीज़ें वीकनेस नज़र आती हैं, दो थ्रेट्स नज़र आते हैं, नौ अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आती हैं। यानी कि ऑन एन एवरेज अगर आप देखते हो तो मिक्स्ड सिनेरियो बनते हुए नज़र आ रहा है। जिसमें अगर आप देखते हो तो स्ट्रेंथ कंपनी की ये है कि अभी यहाँ से जिस अकॉर्डिंग इसने पिछले कुछ टाइम में ग्रोथ दिखाई है, आने वाले टाइम में उसी को कंटिन्यू करा तो आने वाले टाइम में आपको और ज़्यादा इंप्रेसिव चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। वीकनेस ये है कि कंपनी अच्छे खासे डेट के साथ ट्रेड कर रही है और इस वजह से दिक्कत जो है वो लगी रहती है। अपॉर्चुनिटीज़ ये है कि टेलीकॉम सेक्टर में ऑलरेडी यहाँ पर सरकार का फोकस काफ़ी ज़्यादा आ गया और बहुत सारे जो बिजनेसेस हैं तो अपॉर्चुनिटीज़ जैसे कि मैंने आपको बताई, यहाँ से आपको चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को मिल रही है इस सेक्टर में। थ्रेट्स कंपनी का ये है कि कंपटीशन अच्छा खासा है और जो कंपटीशन में कंपनीज़ हैं वो थोड़ी सी स्टेबल है इसके कंपैरिजन में। अब देखो, ये तो मैंने आपको कंपनी स्पेसिफिक चीज़ें बताई, मैं आपको कुछ यहाँ पर ओवरऑल जो सेक्टर स्पेसिफिक हैं वो बता देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर एक चीज़ देख पा रहे होगे कि बजट जो आया है उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो देखने को मिली है। एक सबसे बड़ा जो मेजर चेंज हुआ है वो क्या हुआ है, जो कस्टम ड्यूटी थी वो 10 से 15 कर दी। अब उसका जो पीछे का रीज़न दिया जा रहा है वो क्या दिया जा रहा है कि जो लोकल टेलीकॉम गियर है, यानी कि जो लोकल टेलीकॉम है वो इस पर्टिकुलर स्पेसिफिक हाई की वजह से मैन्युफैक्चरिंग में उनके इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि उनको पता है कि इंपोर्ट अगर हम करते हैं तो वहाँ पर टैक्सेस इतने ज़्यादा हैं कि वो कॉस्टिंग ओवरऑल महंगी पड़ेगी। तो ट्राई किया जाएगा कि उस चीज़ को इंडिया में ही बनाया जाए, नहीं कि मेक इन इंडिया पर ये थोड़ा सा और ज़्यादा एडिशनल एफर्ट हो जाएगा। लेकिन इंडस्ट्री की आस्क थी बिल्कुल उल्टा। इंडस्ट्री की आस्क थी कि 10% वाली ड्यूटी ज़ीरो कर दी जाए ताकि यहाँ पर सस्ता माल आ सके और हम अपनी क्वालिटी को और इम्प्रूव कर सकें। सरकार का व्यू पॉइंट बिल्कुल अलग है, इंडस्ट्री का व्यू पॉइंट बिल्कुल अलग है। अब इस चीज़ को ये कैसे टैकल करेंगे आने वाले टाइम में वो देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर 10 से 15% से बीसीडी जो है बढ़ा दी है और ओवरऑल अब आपको जो इनके इक्विपमेंट्स वगैरह बाहर से मंगाते थे वो और ज़्यादा महंगे नज़र आएंगे। लेकिन इसी बीच अगर आप यहाँ पर देखते हो तो बीएसएनएल के लिए एक बहुत बड़ा गिफ्ट जो है वो दिया गया सरकार की तरफ से। बयासी हज़ार नौ सौ सोलह करोड़ का जो एलोकेशन है वो बीएसएनएल के लिए किया गया है और यहाँ पर जो टोटल एलोकेशन करा गया है टेलीकॉम प्रोजेक्ट के लिए वो है 1.28 लाख करोड़, जिसमें से 82,916 तो केवल B S N L, B S N L के लिए ही है। तो ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी कि सरकार अब अपनी जो पुरानी सरकारी कंपनीज हैं उनको भी रिवाइव करने के लिए काफ़ी कुछ एफर्ट्स जो है वो कर रहे हैं। अब ये भी एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है कि क्या बी एस एन एल रिवाइव कर पाएगी, क्या इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में सर्वाइव कर पाएगी या फिर नहीं। लेकिन उससे पहले जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है कि 1.29 लाख करोड़ के आसपास का जो एलोकेशन है वो आपको देखने को मिल रहा है ओवरऑल टेलीकॉम सेक्टर में। और इसी वजह से अगर आप देखते हो तो जो माहौल है वो थोड़ा सा इम्प्रेसिव ज़रूर बना है। मैंने जब बजट आ रहा था तब मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि सरकार का जो प्रायोरिटी है वो कुछ पर्टिकुलर सेक्टर्स पे है। जैसे कि सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि एनर्जी सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिस पर सरकार काफ़ी ज़्यादा फोकस करेगी और इस बार भी आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग से जो अनाउंसमेंट है वो देखने को मिले। फिर मैंने आपको बताया था रेलवे, यहाँ पर कुछ भी नहीं मिला, यहाँ पर जो एंटरिम बजट में था वही का वही रह गया, इसी वजह से गिरावट देखने को मिल रही है। फिर अगर आप देखते हो तो मैंने बताया था मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग में भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। आ, फिर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इनोवेशन, इनोवेशन में भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। पांचवा था, मैंने बोला था कि टेलीकॉम में इस बार सरकार का फोकस होगा और वही आपको यहाँ पर देखने को मिल भी रहा है, ठीक है। तो अब GTL की स्पेसिफिकली बात करते हैं तो क्या कुछ देखने को मिल सकता है। देखो जिस अकॉर्डिंग हैवी वॉल्यूम के साथ इसमें लोअर सर्किट लगा है, लेकिन माहौल आरएसआई वगैरह का पॉजिटिव हो रखा है, तो चांसेस हैं कि आपको जो मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तो पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल जाए और इवन अपर सर्किट भी लग जाए, क्योंकि इतना वॉल्यूम मेरे ख्याल से सेलिंग में मंडे को फिर से नहीं आने वाला। ये मेरी थॉट्स हैं, बाकी आप अपने ओपिनियंस जो हैं कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।